हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार हैं आपके। हमेशा आपके लिए कुछ लर्निंग और अर्निंग का बेहतरीन संगम हम लाते रहते हैं, क्योंकि मेरा ये मानना है कि सिर्फ स्टॉक का नाम मिलने से आप पैसे कभी नहीं कमा सकते हो, उसके पीछे का लॉजिक समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ये सब बातें आप अपनी दिल से पूछो, आपको पता चलेगा कि कितनी बार सिर्फ स्टॉक के नाम के पीछे जाके आप फंस चुके हो। वहीं पर आज खास है, हम पेनी स्टॉक के बारे में बात करने वाले हैं। कुछ पेनी स्टॉक जिनके बारे में लगातार घूम फिर के ट्विटर, इंस्टाग्राम पे हमारे पास क्वेरी आती रहती है, तो उन्हीं की समरी मैंने निकाली है और वही मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। बट पेनी स्टॉक का नाम आते ही एक चीज याद रखिए, दुख दर्द दोनों एक साथ आके जुड़ते हैं, क्योंकि पेनी का मतलब ही मैं मानता हूं पेन है, क्योंकि ये जो रिटर्न देते हैं ना, तुरंत नहीं देते, इनको रिटर्न देने में 5 साल 10 साल लगते हैं। कोई भी मल्टी बैगर स्टॉक जिसके बारे में आप सुनते हो कि बजाज फाइनेंस, टाइटन, रातों रात मल्टी बैगर नहीं बने, वो एक ज़माने में पेनी थे, न जाने कितना पेन लोगों को दिया था, न जाने कितने पेन झेलने के बाद वो मल्टी बैगर बने। तो, तो सेम अगर आप किसी से ऐसा सोचते हो कि शायद ये पेनी मल्टी बैगर बनेगा, तो उससे पहले दर्द सहने की कैपेसिटी क्रिएट करनी पड़ेगी। और पेनी में इन्वेस्ट करते हैं तो उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये होता है कि उतने ही पैसे डालें जितना डूब जाए तो तकलीफ ना हो। बट सबसे अफसोस की बात यह है कि डेटा साफ-साफ चीख के कहता है कि रिटेल भाई पेनी में अपना मेहनत का 80-90% पैसा डाल देते हैं और सिर्फ 10 से 20% पैसा अच्छी क्वालिटी के स्टॉक में डालते हैं, जिसके कारण उनका फंड और पैसा दोनों बर्बाद हो जाता है। तो I will request, ऐसी गलती ना करें। तो पहले देखते हैं, समझते हैं क्या है कहानी, और फिर लास्ट में मैं करूंगा अपनी बात। तो मैं Mukul Agrawal आपका आप ही के यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। तो सबसे पहले आपके सामने है Hathway cable and Datacom limited, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इंटरनेट सर्विसेज में है through cable and strategic stake, ठीक है। उसके बाद रिलायंस ने इनको एक्वायर किया है। यहाँ पर अगर इंडस्ट्री पी देखो तो 43.2 है, स्टॉक पी 21.1, और पीजी रेशियो के बेस पर अगर हम जब ओवरऑल निकालते हैं तो 0.93 है, यानी स्टॉक कहीं ना कहीं सस्ता है। लेकिन इनका आरओसी और आरओई कहीं से इंप्रेसिव नहीं है, सिर्फ 4.55% और 3.78% का है। वहाँ पर डेट इनके ऊपर जीरो है, यानी ऑलमोस्ट डेट फ्री में काउंट आएंगे, लेकिन फ्री कैश फ्लो भी निगेटिव है। फ्री कैश फ्लो पॉजिटिव होता तो बहुत अच्छा चीज़ रहता, जो मेरा यहाँ पे मानना है, लेकिन डेट फ्री होना भी अपने आप में बहुत अच्छी बात है। यहाँ पर एक चीज़ और गौर करें तो इनका जो सेल का फिगर है ना, सेल के आंकड़े 2019 से लेके 22 तक वहीं के वहीं खड़े हैं, जबकि ग्रोथ होने के लिए सेल का फिगर बढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये वो एक कंसर्न बिगेस्ट कंसर्न है, जहां पे ये स्टॉक मैं कहूँगा कि परफॉर्म ही नहीं कर पा रहा है। जैसे लोग कहते हैं ना, अरे रिलायंस ने ले लिया, बहुत अच्छा दिन बदलेंगे, लेकिन वहाँ पे सेल कहाँ है? आप माल ही बेच नहीं पाओगे तो आप रेवेन्यू क्या जनरेट कर पाओगे? तो आप जहाँ थे वहीं अटके पड़े हो, कभी थोड़ा कभी ऊपर थोड़ा नीचे। तो ये वाला प्रॉस्पेक्ट इस कंपनी के साथ आके जुड़ रहा है। ये था हमारा पहला शेयर hathway cable. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं the little book of common sense investing की हिंदी बुक, जिसके राइटर हैं John C Bogle. Long run में वेल्थ बनाने के लिए क्या है सबसे इजी और सिंपल स्ट्रेटजी? इसमें तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट बताए गए हैं। पहला है actively managed fund sucks because past में प्रॉफिट हुआ है तो वो गारंटी नहीं देते कि फ्यूचर में प्रॉफिट देंगे। दूसरा है आप रॉन्ग नहीं हो सकते हैं इफ आपने चीपेस्ट इंडेक्स फंड चूज किया तो, because in future हो सकता है वो इंडेक्स फंड बूम किया। थर्ड पॉइंट, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं kukufm पर इसकी बुक समरी सुनकर और जाने कई सारे ट्रेड सीक्रेट इस बुक के। बुक समरी में सिर्फ kukufm पर, तो अभी डाउनलोड कीजिए kukufm और मेरा Coupon Code SUNO50 apply करके 50% डिस्काउंट पाएं। मतलब 399 का सब्सक्रिप्शन मिलेगा 199 में। ये ऑफर वैलिड है सिर्फ 23 मई टू 31 मई। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट पेनी स्टॉक की तरफ, इंफीबीम एवेन्यूज। यहाँ पर इंडस्ट्री पी 29 है, स्टॉक पी 49.1 है, पीजी रेशियो 3.52 है। यानी आप, आप एक चीज़ देखिए, अभी भी इतनी ज़्यादा गिरावट के बाद भी as per fundamental basis stock महंगा है। यानी जो आप कहते हैं ना सस्ता हो गया, सस्ता हो गया, गिर गया, ऐसा नहीं है, क्योंकि कोई भी चीज़ प्राइस टू अर्निंग रेशियो से निकाली जाती है। आप क्या अर्न कर रहे हैं उस बेस पर, वो मिसिंग है। क्योंकि आर ओ सी देखो 3.40, आर ओ ई देखो 2.84, कहीं से इंप्रेसिव नहीं है। इंप्रेसिव होने के लिए एटलीस्ट 15% के ऊपर जाना ज़रूरी है। डेट देखो 0.21 करोड़ और फ्री कैश फ्लो 81 करोड़, यानी फ्री, फ्री कैश फ्लो है, ये अच्छी बात है। डेट इनका है नहीं, यानी डेट फ्री कंपनी में आप इसको काउंट करोगे। वहाँ पे जब हम इनके प्रमोटर होल्डिंग पे जाते हैं तो प्रमोटर होल्डिंग 30.64% की है, धीरे धीरे घट ही रही है, स्लो स्लो प्रमोटर होल्डिंग इनकी घटती ही जा रही है। वहीं पर अगर इनके फाइनेंशियल की तरफ नज़र डालोगे तो नेट इनकम 2021 में गिरा था, 2022 में मामूली सा बढ़ा है, लेकिन अगर 19 से कंपेयर करो तो 20 में गिरा, फिर 21 में गिरा, 2022 में मामूली रिकवरी आई है। यानी कुछ खास दमदार परफॉर्मेंस कहीं से निकल के नहीं आ रहा है, जो एक बहुत इंपॉर्टेंट सी बात होनी चाहिए, जो मुझे पर्सनली लगती है। वहाँ पे अगर आप कहोगे कि इनके सेल्स पे आ जाओ तो आप कहोगे सेल्स तो सर इनका बढ़ रहा है, लेकिन आप गौर करो सेल्स इनका जो बढ़ रहा है वहाँ पर इनके एक्सपेंसेस बढ़ने की रेशियो कितनी ज़बरदस्त है। तो ये वो चीज़ है कि सेल आ रहा है लेकिन उसके पीछे एक्सपेंस इतना ज़्यादा हो रहा है। तो इस तरीके से ये जो कहानी है वो फ़िलहाल के तौर पे खूब अच्छी निकल के नहीं आ पा रही है, जिसके कारण स्टॉक भी परफॉर्म नहीं कर रहा है। जहां तक इंफीबीम की बात करें तो software development service maintenance web development में है। पेमेंट गेटवे की कंपनी के तौर पे अगर आप कहें तो आप सिंपल समझ सकते हैं कि पेमेंट गेटवे के तौर पे ये काम करती है। तो ये थी दूसरी कंपनी। अब चलते हैं तीसरी कंपनी की तरफ। वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ में डीमेट और ट्रेडिंग अकाउंट ओपन करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जिससे आप अपना और अपने परिवार का अकाउंट ओपन करवा सकते हैं, उसको शेयर करके रेफरल इनकम भी कमा सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं नेक्स्ट स्टॉक की, गोथी पाल्सकॉन, जो कि इंगेज्ड है business of renting of immovable properties and interest on loan guaranteed में। यहाँ पर देखो इंडस्ट्री पी है 24.6, स्टॉक पी है 12.2 और पीजी रेशियो 0.53। इसका मतलब ये हुआ कि अगर इस एनालिसिस के आधार पर देखा जाए तो ये शेयर सस्ता है। वहाँ पर इनका आरओसी देखो 19.1, आरओई देखो 14.2% का, यानी पहले दो वाले से अच्छा है। डेट देखो जीरो है, फ्री कैश फ्लो 0.94 करोड़ का है, यानी डेट फ्री कंपनी में आप इनको काउंट करोगे। यहाँ पर हम चलेंगे इनके सेल्स पे, तो अगेन सेल्स ऑलमोस्ट इक्वल हैं 2019 से लेके अभी तक देख लो, उसमें कहीं कोई बदलाव नहीं, कहीं कोई चेंज नहीं। उसके बाद अगर इनके नेट इनकम की तरफ नज़र डालोगे तो 2020 में भी गिरा है, 2019 में भी गिरा है, 2021 में भी गिरा है, अगेन इंप्रेसिव नहीं है। उसके बाद अगर इनके टोटल प्रमोटर होल्डिंग पे डालोगे तो 73.39% की प्रमोटर होल्डिंग पकड़ के बैठे हैं। तो यानी रिजल्ट इनकम कहीं से कुछ ऐसा इंप्रेसिव नहीं है। चीज़ें जैसे कहते हैं ना, स्लो स्लो भी सुधार दिखना, स्लो स्लो भी ग्रोथ दिखना, वो नहीं है। एट पार पे चल रहे हैं तो मार्केट में क्या होता है, पेनी स्टॉक में इस तरीके में ऑपरेटर अच्छा हाथ मार लेते हैं, कभी अच्छा न्यूज़ आया तो किसी पे ऑपरेट हो गया, फिर गिर गया, तो इसलिए इस तरह की कहानी चलती रहती है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टॉक पर। उससे पहले अब टेलीग्राम हो गया और भी 2.0, 2.0 यानी बहुत बेहतरीन, जहां पर हम आपको स्टॉक मार्केट की न्यूज़ के साथ उसका चार्ट देने वाले हैं, एक बेहतरीन तरीका जिससे आपको समझ में आए कि खाली न्यूज़ के पीछे नहीं भागना है, क्या चार्ट में भी गर्माहट है या नहीं। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ट्विटर और टेलीग्राम से जुड़ जाइए, 2.5 लाख से ज़्यादा लोग जुड़कर फ़ायदा ले रहे हैं। और साथ में 25 मई से शुरू हो रहा है हमारा स्टॉक मार्केट मास्टर क्लास, जहां आप सीखेंगे, कमाएंगे, खुद के बॉस बनेंगे, सेकंड अर्निंग करेंगे, कैसे इंट्राडे होता है, कैसे स्विंग होता है, कैसे पोजिशनल होता है, साथ में हाथ पकड़ के सिखाएंगे। क्लास के बाद भी हैं आपके साथ, बिना कमिटमेंट का रिवीजन सेशन भी देंगे, लाइव ट्रेडिंग भी देंगे। Nine seven zero eight zero nine four three two one पे कॉल कीजिए और साथ में मेगा ऑफर, तो क्या है मेगा ऑफर जानने के लिए कॉल करें nine seven zero eight zero nine four three two one पर। तो Upsurge investment and finance limited NBFC company है, यहाँ पर 25.7 इंडस्ट्री पी है, स्टॉक पी 7.41 है और पीजी रेशियो 0.06 है, यानी स्टॉक कहीं ना कहीं सस्ता है। आरओसी देखोगे thirty five point thirty five percent, R O E thirty seven point three percent, यानी आर ओ सी आर ओ ई आपको बहुत अट्रैक्ट करेगा। Debt 1.99 crore, free cash flow 1.95 crore, यानी ऑलमोस्ट डेट फ्री में आप काउंट करो।
फिर इनके सेल फिगर पे आते हैं तो आप पाओगे कि इनके सेल फिगर में कहीं ना कहीं जो एक फ्लैट मूवमेंट चल रही थी वो 2021 के सितंबर में दिखा, बट दिसंबर में वापस वो गिर गया। तो देखना है कि क्या आगे आने वाले सालों में क्या उसको ये मेंटेन कर पाते हैं या नहीं, क्योंकि सितंबर में अगर आप ग्रोथ देखते हो इनके सेल में तो एक्सपेंस में भी उतना ही ज़बरदस्त जंप दिखा, जो कहीं ना कहीं उसको आके एट पार पे खड़ा कर दिया। वहाँ पे अगर हम इनके फाइनेंशियल की तरफ नज़र डालेंगे तो नेट इनकम 2020 में लॉस था, तो 2021 में ज़बरदस्त जंप आया, लॉस भी कवर हुआ, मुनाफे में भी आए। वहीं पर अगर इनकी होल्डिंग्स की तरफ हम चलते हैं तो टोटल प्रमोटर होल्डिंग 49.86% का है और स्टॉक भी पेनी स्टॉक है तो बिल्कुल ऑपरेटर चाल स्टॉक में साफ-साफ दिखती है, आप किसी भी स्टॉक को ले लोगे। तो इस तरीके से ये चार स्टॉक हमने आपके सामने रखे हैं। तो मेरा ये मानना है दोस्त कि जैसा कि आपने देखा, तो अब समरी क्या आती है, समरी आपने सब कुछ देखी, कौन डेट फ्री है, किसमें ग्रोथ हो रहा है, किसमें नहीं हो रहा है। तो मेरा पर्सनल मानना है कि अब इसको रडार पे ले आइए और इसको रडार पे लाके जब इसमें कुछ स्पार्क दिखता है, कुछ इंप्रूवमेंट दिखती है, कुछ मार्केट न्यूज़ अच्छी दिखती है, उसके बाद आप एंट्री लीजिएगा तो आपको तकलीफ होने के चांसेस कम रहेंगे। चांसेस तो रहेंगे ही तकलीफ होने के, क्योंकि पेनी है, लेकिन अभी यूँ बिना किसी गर्माहट के, बिना किसी सोची समझी, अ, चाल के, बिना किसी परफॉर्मेंस के अगर हम लेंगे तो पोर्टफोलियो में अपना पैसा फंसाएंगे। और वहाँ पे मुझे लगता है कि ये जो एक तरीका है, जैसे कहते हैं ना कि हम कौन से स्टॉक को रडार पे रखें, किसको समझें, तो वहाँ पे मुझे लगता है ये स्टॉक को आप अपने रडार पे रखिए फॉर फ्यूचर रेफरेंस। बाकी कुछ भी होगी मैं आपके साथ ज़रूर बताऊंगा और बनाऊंगा वीडियो। आप लाइक कमेंट शेयर कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, जिससे सब।